नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर फ्लोटिंग विंडो सेटिंग आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्लोटिंग विंडो नोटिफिके-, फ्लोटिंग विंडो, ठीक है, फ्लोटिंग विंडो जो सेटिंग है वो दोस्तों आपको अपडेट करने के बाद ही मिलेगा। पहले दोस्तों ये ऑप्शन नहीं था आपके रेडमी के फ़ोन पे, तो अभी दोस्तों आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिएगा, उसके बाद आपको फ्लोटिंग विंडो मिल जाएगा। ठीक है, तो फ़िलहाल तो दोस्तों यहाँ पर आप जाके सर्च करके देख सकते हैं सेटिंग पर है या नहीं है। तो मैं भी अभी चेक कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि मैंने चेक नहीं किया था। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का सेटिंग दिया हुआ है आपको, तो ये मिलेगा आपके, आपको, अ, स्पेशल फीचर्स के अंदर पे। ठीक है, तो इसके बारे में हम और भी आगे बात करेंगे कि कैसे कैसे यूजेस होते हैं। ठीक है, तो ये सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा, तो सारे चीज़ें मैं आपको बताते जाऊंगा। सिंपली वीडियो को आप फॉलो करते जाइएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर से कर लेना। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आप रिसेंट बटन पर क्लिक करते हैं नीचे, ठीक है, यहाँ पे है, अ, रिसेंट बटन, तो होम बटन के सामने में है, उसमें क्लिक करके आपको, अ, छोड़ देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कैसे ये चीज़ काम करते हैं। अगर इसमें क्लिक करते हैं फ्लोटिंग विंडो तो आप देख सकते हैं इस तरह का सारे ऐप्स ओपन हो जाएगा। अभी मान लीजिए आपको ओपन करना है यहाँ पे आपका प्ले स्टोर, ठीक है, प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। तो प्ले स्टोर यहाँ पर ओपन हो चुका है, आप प्ले स्टोर को ऐसा यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं, ठीक है, स्क्रीन पे यहाँ पर, चलिए दोस्तों मैं एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ इसका। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, फ्लोटिंग विंडो जो है दोस्तों आप यहाँ ऊपर में यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से, आप इसको कहीं भी, अ, यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो आप स्क्रीन के साइड में भी लेके यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों मान लीजिए आपको पीछे में कोई चीज़, कोई काम करना है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपको पीछे में ओपन गैलरी कर देना है, आई मीन गैलरी ओपन करना है, तो गैलरी आप ओपन करके यहाँ पर पिक्चर्स वगैरह देख सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए आपको मैसेज ओपन करना है तो आप दोस्तों यहाँ पर मैसेज वगैरह ओपन करके देख सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है दोस्तों फ्लोटिंग विंडो का सेटिंग। तो इसको बंद करने का तरीका कौन सा है चलिए देखते हैं। यहाँ पर बंद हो जाता है, आप होम बटन पर भी क्लिक करके इसको बंद कर सकते हैं।
तो इसको जो है दोस्तों बैक बटन से आप क्लोज़ कर सकते हैं, होम बटन से क्लोज़ नहीं होता है, ठीक है। बैक बटन से आप इसको क्लोज़ कर सकते हैं। अभी दोस्तों नेक्स्ट पे अगर आप सेटिंग के अंदर पे जाते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों हमने पहले स्टार्टिंग पे ही देख लिया था सेटिंग, यहाँ पर भी है स्पेशल फीचर्स के अंदर पे। तो ये रहा दोस्तों फ्लोटिंग विंडो का सेटिंग। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, कैसे कैसे काम करते हैं फ्लोटिंग विंडो का नोटिफिकेशंस। तो ट्यूटोरियल यहाँ पर आपको दिया हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों बस आपको ट्यूटोरियल ही दिखाया हुआ है, ठीक है, कि कैसे यूज़ करना है, क्या करना है। तो फ्लोट ओपन फ्लोटिंग विंडोज़ का यहाँ पर जो ऑप्शन है इसको देख लेते हैं। तो ये भी एक तरीका यहाँ पर बता रहा है, तो आप देख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो फ्लोटिंग विंडो का सेटिंग है दोस्तों आपको डिवाइस अपडेट करने के बाद ही मिलेगा, ठीक है। तो बहुत अच्छा फीचर है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और सेटिंग आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.